अब सबसे इंट्रेस्टिंग जो बात करते हैं, एक नॉमल इस्टूएंट क्योंकि तुम्हारा से खनेक सा बहुत रहा है, क्योंकि उस समय जब तुम्हारा रेंग आया था, तो तुम वन आप दाफ फेमस फेस थे, जिसे सिवम सिंग जैसे फेमस है, वैसे तुम्हारा फेस बड़ा फेमस था लोग तुमसे गाइडेंस लिए होंगे अलग-अलग मेडियम के थुरू सोसल मेडिया के थुरू तो अगर मैं बोलूं कि तुम इस्टुएंट को कितना डेस्टेंट इस्टुएंट को तुम्हारा अंडर्स्टेंट जो है लोगों से कम्मिनिकेशन के कारान थोड़ा से गुड है तुम अपना चैनल भी चलाते हो भी तो तुम्हारा अंडर्स्टेंट जो है इस्टुएंट को समझने का थोड़ा बेटर है एक टॉपर का बेटर इसलिए नहीं पाता है क्योंकि वो कितने लोग को जानेगा मतलब वो अपने को जानता है कुछ लोग को जानता है लेकिन जिसका जो ज्यादा लोगों से बात करते हैं उसका थोड़ा मेन रिजन रहते होंगे जिसके कारण वो अपनी प्रिपेशन भी करता है एफ़र भी मारता है लेकिन रैंक नहीं ला पाता क्या रिजन रहते होंगे सबसे बड़ा तो सरी है जो अमने जास्ट डिसके का नेगेटिव मार्किंग अभी जैसे मैं सेशन ले तो सब बोलते हैं बहुत वह रहा है मतलब नेगेटिव मार्किंग वर्स पाटे बता है आपने सर मतला असा है कि दो 3 साल तयारी की उस टॉपिक को भी पढ़ा इतने प्र फिर मैं इतना मेहनत करके एक्जाम में गया वहाँ पर फिर मैं दो चार मिनिट उसको दिया भी उसके बाद मेर को आते हुए मैं सब गड़त कर दिया मलब सब यह चोटी मिस्टेक रहती है जस प्लस माइनस हो गया पॉंट वन पॉंट टू हो गया उतने में मिस्टेक हो गई इस इस अपका मार्क्स चले जाते हैं तो सबसे में जो सबसे इजी तरीका है आपका रहेंक अगर बूस्ट करना है माक्स बूस्ट करना वो है negative मार्किंग मीनिमाइस करें उसमें भी सरो यह टेस सीरीस करना और मैं हमेशा बोलूँगा ने कि आप थोड़ा स्लो बनाई है ज को उत्ता करना नहीं है एम यही रखिए 50-52 करी भी आपको करना है पर एकुरेटली कीजिए आप एक प्लस पॉइंट देखिए कि आप 10 कोशन तो सॉल्व नहीं कर रहे हैं उसका टाइम आपके पास बज गया तो बागी कोश्चन में मेरा एक एक मिनेट या 30 सेकेंड इंक्री करते हैं तो कैसे कुश्चन सॉल्व कर रहे हमको लग रहा है कि हम कुछ सॉल्व किये मानली जे ऑप्शन वाला है मेरा मेरा आंसर आया तू आया अब आप्शन में 1, 3, 5 दिया हुआ है तो मैं वहीं डिप्रेस हो जाता हूं तो वह बहुत बड़ा पॉइंट है कि आप सॉल करते हैं कि कैसे क्या है करके वहां पर अच्छा से होल्ड कर लिए तो आप सच में बहुत अच्छा निकाल लेंगे और में को यह भी लगता है कि जैसे स्टुएंट पेपर में जब पेपर का एक्जेक्ली पेपर की बात करो अब तो लोग घर में बढ़ते तब तो इतना फ थोट है ना वो थोड़ा सा पैनिक थोट है मताब लोग हर बढ़ाना चालू कर दे और एक सॉल की कुश्चन तो रीड भी नहीं करते हैं पांच लाइन का चार लाइन का कुश्चन है दो पड़े उसमें से एक मिस भी हो गया एक आधी इंपोर्टेंट स्टेट्मेंट मिस बहुत हो गया क्योंकि हमारा टेकनिकल चीज़ें बहुत कंडिशनल पर बेस होता है कंडिशन चेंज सब चेंज होगे तो वो कंडिशन भी मिस कर दिए अब सौल भी कर दिए फटा फट सौल कर दिए अब उचार में से एक बिनी आया अब ना पैनिक होना चालू इधर अब वो कुछ लोग फिर से बनाते हैं फिर से नहीं है ठीक है कुछ लोग छोड़ देते हैं लेकिन जो छोड़ते हैं उनके माइंड में बात बन जाती है कि वो बना नहीं था दोनों की सिच्वेशन लगबाग बराबर है एक के माइंड में और एक के साथ तो हो रहा है भी तो प्रेसर को हेंडल करने वाला बनाना चाहिए और अगर आंसर नहीं आ रहा है तो आपको इता मेंटली स्टॉंग होना है कि आप नेक्स कुछन में मूव करो क्योंकि आपका अभी जिन्द की खताव नहीं वह तीन घंटे है इसे केंड चीज है में गोलता है कि आप लोग ना लोग का सेलेक्शन बड़ा गुड नहीं है तुम बोले जैसे तुम 52 बना है तो तेरा कुछन चोड़े तो तेरा कुछन कौन से छोड़े तो मैटर करता है ना क्योंकि तुम उन तेरा कुछन में टाइम वेस्ट करके सबीक्राइब का नहीं जानते और आपको सलेक्शन करना हे नहीं आता है तो फिर उस exam के pressure को आप वो selection basis पर कैसे handle करेंगे तो भीया अगर आपका कोई thought जैसे तुम्हारा signal का thought बहुत अच्छा है तो तुमको पता है कि मैं signal को सोचता बहुत अच्छा हूँ तो तुम्हारा कोई subject का thought अच्छा नहीं है अब तुम वहाँ पर जबदा सी attempt मार रहे हैं तो time waste कर रहे हूँ तो आपको मैंको लगता है कि आपको attempt तब मारना है किसी ऐसी जगा पर जो सच्छी में आपका एक strong zone है अगर वो weak zone है और वो question भी आपको clear नहीं हो रहा है निकलो जल्दी से निकलो और ऐसे दस बारा question में अगर आप time waste नहीं किये तो जो आपका strong zone था या medium zone था वहाँ पर time बढ़ गया और time बढ़ने से accuracy भी बढ़ जाएगी हरवरार्ट भी कम होगी और आप cool तरीके से अपना दोगे पीपर तो यह से रही है कि test में यह सारी चीज़े सीख जाते है actually test में यसा ही है कि मतलब अलग-अलग test आते हैं कुछ easy test होते है कुछ tough test होते है तो ना test में पूरा चीज सीखने मिल जाता है easy को मैं कैसे attempt करूँ easy में अगर मैं को दिख रहा है paper easy है सारे question बन रहा है actually जो सर ने बोला ना सबसे में आप question read की आपको select करना है आपको 5 seconds लगने चाहिए मैं decide करूँगा मैं बनाऊंगा बनाने तो बनाना ही है मतलब मैं पूरा attempt करूँगा नहीं बना तो छोड़ देना है बस यह लोग किया करते पता है एक question खतरनाक आया उसको read किये उसकी जो data है उसको लिखे पहले उस data को लिखने के बाद सोच रहे कि मैं क्या करूँ अरे आर आपको पढ़के decide करके ignore कर देना है अब आप data लिख रहे हो मतलब process चालू है तीन मिनट जा चुके है और आप decide decide करी नहीं पाए हो कि इसको छोड़ना है कि नहीं ऐसे करके आप खतरनाक दस question में अगर अपना time waste की है तो तीस मिनट निकल गया और आप आप ranker नहीं बन सकते क्योंकि आपका decision जो power है वो उतना best नहीं है तो मैंको लगता है कि सिप पढ़ने से नहीं होगा मैं किसी को पढ़ा लूँ कितना भी best पढ़ा लूँ उसके पास content भी best है क्या वो best content क्या मेरा पढ़ाने से क्या वो ranker बनेगा तो मेरा answer है no मैं कौन लगता है उसको वो इंडिविजियल एक person है जिसको अपने पर काम करना पड़ेगा जिसको समझना पड़ेगा कि वो हरवरातमै या उससे उसकी accuracy की problem या सकी speed की problem है या उसकी selection की problem और मैं को लागता सिलेक्शन की problem तो सब बहुत जगे सेलेक्शन की प्रोब्लम तो बहुत जगे चोड़ने सर आता निया ने एक्चली लोगों को एक्चली ऐसा निया कि ना सब कोई आदमी पढ़ा है ना तो बना लेगा पर बनाना तीन घंटे में वह तीन घंटे में में को मैक्सिमम अब 11 मिनट तक आप प्लान से चांस है ना में पास टाइम बचा तो मैं फिर आ सकता हूं इसलिए सा सोचना नहीं कि छोड़ दिया तो मेरा गया करके तीन मांक ऐसा नहीं होता है मैं वापस आओंगा थोड़ी देर बाद उसमें क्या करना है ना कि जैसे सर कोश्चन पलेट में मार्क फॉर रिव्यू क अप्शन रहता है कुछ कोश्चन लग रहे कि हाँ यह बन सकता है पर टाइम लेगा तो मैं वेस्ट नहीं करूंगा बन सकता है मैं उसको मार्क फॉर रिव्यू कर दूं आगे बढ़ जाओं ऐसी करकर कि आप सबसे इजी-जी पहले बना लीजे